गृह मंत्री अनिल विज ने कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह के बयान पर ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया दी। अनिल विज ने कांग्रेस को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि कांग्रेसियों को दो रंग की यूनिफ़ॉर्म पहननी चाहिए। दरअसल कांग्रेसी नेता दिग्विजय सिंह ने सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल खड़े किए थे, जिस पर काफ़ी बवाल मचा। बवाल के बाद कांग्रेस ने खुद इस बयान से किनारा कर लिया और दिग्विजय के बयान को व्यक्तिगत बयान बता दिया।
यानी कांग्रेस पार्टी को अपने कार्यकर्ताओं और नेताओं के लिए दो रंग की यूनिफ़ॉर्म से निर्धारित करनी चाहिए। जब वो व्यक्तिगत बयान दे रहे हों तो एक रंग की डाल लें, और जब वो पार्टी का ऑफिशियल बयान दे रहे हों तो दूसरे रंग की वर्दी डाल लें, ताकि किसी प्रकार का असमंजस या भ्रांति ना हो और ना ही दिग्विजय सिंह द्वारा राष्ट्र विरोधी बयान दिए जाने के बाद जयराम रमेश को और राहुल गांधी को स्पष्टीकरण देना पड़े।
गृह मंत्री अनिल विज ने कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह के बयान पर ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया दी। अनिल विज ने कांग्रेस को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि कांग्रेसियों को दो रंग की यूनिफ़ॉर्म पहननी चाहिए। दरअसल कांग्रेसी नेता दिग्विजय सिंह ने सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल खड़े किए थे, जिस पर काफ़ी बवाल मचा। बवाल के बाद कांग्रेस ने खुद इस बयान से किनारा कर लिया और दिग्विजय के बयान को व्यक्तिगत बयान बता दिया।
यानी कांग्रेस पार्टी को अपने कार्यकर्ताओं और नेताओं के लिए दो रंग की यूनिफ़ॉर्म से निर्धारित करनी चाहिए। जब वो व्यक्तिगत बयान दे रहे हों तो एक रंग की डाल लें, और जब वो पार्टी का ऑफिशियल बयान दे रहे हों तो दूसरे रंग की वर्दी डाल लें, ताकि किसी प्रकार का असमंजस या भ्रांति ना हो और ना ही दिग्विजय सिंह द्वारा राष्ट्र विरोधी बयान दिए जाने के बाद जयराम रमेश को और राहुल गांधी को स्पष्टीकरण देना पड़े।
गृह मंत्री अनिल विज ने कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह के बयान पर ट्वीट कर अपनी प्रतिक्रिया दी। अनिल विज ने कांग्रेस को आड़े हाथों लेते हुए कहा कि कांग्रेसियों को दो रंग की यूनिफ़ॉर्म पहननी चाहिए। दरअसल कांग्रेसी नेता दिग्विजय सिंह ने सर्जिकल स्ट्राइक पर सवाल खड़े किए थे, जिस पर काफ़ी बवाल मचा। बवाल के बाद कांग्रेस ने खुद इस बयान से किनारा कर लिया और दिग्विजय के बयान को व्यक्तिगत बयान बता दिया।
यानी कांग्रेस पार्टी को अपने कार्यकर्ताओं और नेताओं के लिए दो रंग की यूनिफ़ॉर्म से निर्धारित करनी चाहिए। जब वो व्यक्तिगत बयान दे रहे हों तो एक रंग की डाल लें, और जब वो पार्टी का ऑफिशियल बयान दे रहे हों तो दूसरे रंग की वर्दी डाल लें, ताकि किसी प्रकार का असमंजस या भ्रांति ना हो और ना ही दिग्विजय सिंह द्वारा राष्ट्र विरोधी बयान दिए जाने के बाद जयराम रमेश को और राहुल गांधी को स्पष्टीकरण देना पड़े।